hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. तो आज फिर से पहुंच गया हूं मंगलाहाट मंडी और आज की मंडी में कोशिश यही होगी कि जितनी भी फर्स्ट टाइमर है यानी बछिया पहली बार बच्चा देने वाली, उसका वीडियो कवर करके आप लोगों तक डिटेल दिया जाए। और काफ़ी शानदार यहाँ पर गाय उपलब्ध हुई हुई है दो से चार दांत में और सभी फर्स्ट टाइमर है। तो बने रहें वीडियो में अंत तक। ये मंडी सप्ताहिक है, प्रति एक मंगलवार को लगता है। बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट से 25 किलोमीटर दूरी पर ये मंडी स्थित है। किंजर और कुर्था के बीच में ये मंडी लगता है। कुछ भैंस का भी वीडियो कवर किया हूँ, दो से तीन भैंस का, जो कि काफ़ी शानदार भैंस है। तो इसका भी अंत में वीडियो के डिटेल दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले कहेंगे वीडियो को लाइक कर दें यार, लाइक बहुत कम आ रहा है। तो इस गाय का डिटेल देना चाहेंगे जो कि इससे पहले वाले मंगलवार को भी ये मंडी में आई थी सेल के लिए, लेकिन बिकी नहीं थी। आज की मंडी में ये गाय सेल आउट हो चुकी है। दांत में मिली हुई गाय है ये। नौ लीटर ब्याने के बाद इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी बताई गई है। डिमांड छत्तीस हज़ार रुपये किया जा रहा था, लेकिन बिकी कितना में ये आपको बताना चाहूँगा। अगला हफ्ता इसके पास अठारह से उन्नीस दिन का समय था बच्चा देने में, लेकिन ये हफ्ता आठ दिन अगर माइनस कर दिया जाए तो इसके पास अब दस से ग्यारह दिन का समय बच जाता है। अगले हफ्ता से कंपेयर करेंगे हम लोग, थोड़ा थन में कितना बदलाव आया है देख सकते हैं। राइट साइड वाला जो वीडियो देख पा रहे हैं वो अगले हफ्ते का है और इस हफ्ते का लेफ्ट साइड वाला है। तो काफ़ी फ़र्क आया है अडर की बनावट में भी, तो काफ़ी शानदार गाय। आज की मंडी में ये गाय मात्र उनतीस हज़ार रुपया में सेल हो गई। मुझे बहुत पसंद आई ये गाय और काफ़ी अच्छे रेट में इन्होंने ख़रीदा है। तो चलिए आगे इस गाय का आपको डिटेल देना चाहेंगे, जो कि चार दांत पे ये गाय बताई जा रही है, फर्स्ट टाइमर है। तो पूरी डिटेल में बात करेंगे इस गाय के बारे में। एक बार बढ़िया से वीडियो कवर करना चाहेंगे इस गाय का, देख सकते हैं। थोड़ा सा लेट हीट में आई थी जैसा कि इनके ऑनर का कहना था। हालांकि कद काठी काफ़ी बढ़िया है और एच एफ क्रॉस ब्रीड की ये गाय है, प्योर एच एफ तो नहीं है, क्रॉस ब्रीड में है। परसेंटेज इसमें भी ठीक ठाक है एच एफ का। तो चार दांत पे है। इसके नीचे ब्याने में समय जो बताया जा रहा है इनके ऑनर द्वारा वो 35 से 38 दिन का भी समय बचा हुआ है इसके पास। और ब्याने के बाद मिल्किंग कैपेसिटी जो बताया जा रहा है वो दोनों समय का 11 लीटर अनुमानित बताया गया है। अडर की बनावट देख सकते हैं इस गाय का, जो कि काफ़ी बढ़िया, और अभी एक महीना से प्लस का समय है तो और अडर बनाएगी। डिमांड की अगर बात की जाए तो 41,000 इस गाय का प्राइस रखा गया है।
जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया है और प्राइस फिक्स नहीं है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। हर वीडियो में मैं बताता हूँ आप लोगों को। तो 41 बताया जा रहा है, कम करके दे दिया जाएगा। तो फर्स्ट टाइमर के हिसाब से बहुत बढ़िया प्राइस। तो चलिए एक और यहाँ पर बछिया दो दांत में देख पा रहे हैं आप इस बछिया को, तो ये भी काफ़ी शानदार बछिया है, फर्स्ट टाइमर, और बच्चा देने में कितना समय है वो भी बताएंगे। एक बार वीडियो कवर कर लेना चाहेंगे अच्छा से, देख सकते हैं काफ़ी शानदार लेंथ वगैरह भी काफ़ी बढ़िया ली है। तो ये भी क्रॉस ब्रीड की गाय है, एच एफ जर्सी क्रॉस लग रही है मुझे। तो थोड़ा सा क्रॉस ब्रीड को जज करना भी मुश्किल होता है, तो आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मुझे जहाँ तक लग रहा है कि एच एफ और जर्सी का क्रॉस बच्चा है ये, दो दांत पे है और ब्याने के बाद इसके नीचे जो मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है वो दोनों समय का साढ़े आठ से नौ लीटर का बताया जा रहा है। अनुमानित कि अनुमान है क्योंकि सभी फर्स्ट टाइमर है, क्योंकि इससे पहले बच्चा दी नहीं है, तो एक अंदाज़ ही लगाया जा सकता है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो उनतीस हज़ार रुपये इसका डिमांड रखा गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया प्राइस है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। तो चलिए इसके बारे में बात करेंगे, जो कि ये भी चार दांत पे है और फर्स्ट टाइमर ही है, जो कि ये भी थोड़ा सा लेट ए आई करवाया गया था, इसको हिट में लेट आई थी ये भी, जैसा कि इनके ऑनर का कहना है। तो क्या है डिटेल इसका देना चाहेंगे, और इनके ऑनर बता रहे हैं घर से बाहर निकली नहीं है ये गाय, जिसके वजह से थोड़ा सा भीड़ भाड़ में ये गाय अजब ढंग से कर रही है, देख पा रहे हैं आप। चार दांत पे है और ब्याने में इसके नीचे जो समय बताया जा रहा है वो भी लगभग चालीस दिन के आसपास का समय अभी बताया जा रहा है, पैंतीस से चालीस दिन। इसके नीचे भी अभी समय बचा हुआ है बच्चा देने का। और अडर देख सकते हैं बना रही है काफ़ी बढ़िया। तो ब्याने के बाद सात से साढ़े सात लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है और सत्ताईस हज़ार रुपये प्राइस रखा गया है। चलिए एक साहिवाल गाय यहाँ पर देखने को मिल गई है, जो कि प्योर तो नहीं कहेंगे, क्रॉस ब्रीड है, लेकिन काफ़ी बढ़िया परसेंटेज इसमें भी साहिवाल का आ गया है, देख पा रहे होंगे आप। तो ये गाय भी लेंथ में हाइट में काफ़ी बढ़िया है। दांत में ये मिल चुकी है, ये आपको कहना चाहेंगे, और दांत में मिली हुई है, लेकिन ये दूसरे ही ब्यात पे बताई जा रही है। इनका कहना है कि ये दूसरी बार बच्चा देगी, तो थोड़ा सा सस्पेंस में है आदमी। हालांकि छः दांत अगर होता तो आदमी मान सकता था, लेकिन दांत में मिली हुई बताई जा रही है। तो आप लोग कमेंट करके बताएं कौन से ब्यात में होगी, हो सकता है कि दूसरी ब्यात में भी ये हो, तो कंफर्म नहीं हूँ मैं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, जैसा कि इनके ऑनर का कहना था। और ब्याने के बाद इसके नीचे भी साढ़े आठ लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है, थर्टी सेवन थाउजेंड इसका प्राइस रखा गया है। तो चलिए कुछ दो तीन भैंस है उसका डिटेल आपको देना चाहूँगा, बने रहे वीडियो में अंत तक। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें, आपके लाइक से मेरा आत्मविश्वास बढ़ता है। तो पहले ये भैंस का डिटेल दे दूं, जो कि मिल्किंग में ये भैंस है, गाभिन नहीं है। इसके बाद दो गाभिन भैंस का डिटेल आपको देने वाला हूँ। तो इसके अडर की बनावट एक बार कवर करना चाहेंगे, देख सकते हैं काफ़ी शानदार अडर है। दांत में मिली हुई भैंस है और 9 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे बताई जा रही है। डिमांड की अगर बात की जाए तो 52,500 डिमांड रखा गया है, बावन हज़ार पाँच सौ। बच्चा फीमेल है और मेरे हिसाब से दूध दोनों टाइम में ये भैंस साढ़े सात लीटर के आसपास निकाल सकती है, सात से साढ़े सात लीटर। चलिए इस भैंस का आपको डिटेल देना चाहेंगे, जो कि एक ही ऑनर की दो भैंस है। दोनों ही भैंस डेयरी फार्म में रखने लायक है और काफ़ी शानदार हाइट और लेंथ में है। देख सकते हैं हाइट और लेंथ काफ़ी बढ़िया है। इस एंगल से भी वीडियो कवर करना चाहेंगे फ्रंट साइड से। सींग की बनावट भी देख सकते हैं, रिंग टाइप का सींग है इसका। तो मुर्रा का परसेंटेज इस भैंस में लग रहा है, मुर्रा जैसी हाइट लेंथ में ये भैंस है और गाभिन है। बच्चा देने में इसके पास जो समय बताया जा रहा है इनके ऑनर द्वारा, वो लगभग अभी एक महीना प्लस का समय बताया जा रहा है। दांत में ये भैंस मिल चुकी है। मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे 10 लीटर ब्याने के बाद बताई जा रही है। डिमांड की अगर बात की जाए तो 73,000 इसका प्राइस रखा गया है, तिहत्तर हज़ार रुपया। 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है और एक महीना प्लस का समय बचा हुआ है। और ये भैंस जो दूसरी नंबर की देख पा रहे हैं, काफ़ी शानदार भैंस है और उससे कहीं बेहतर मिल्किंग में ये भैंस है, क्योंकि भैंस की क्वालिटी ये बता रही है कि काफ़ी शानदार भैंस है ये। हालांकि वो भैंस भी अच्छी है, लेकिन उससे बेहतर भैंस ये है। दांत में मिली हुई है ये भी भैंस और इसके नीचे 11 लीटर ब्याने के बाद मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का 76,000 प्राइस रखा गया है, छिहत्तर हज़ार रुपया, जो कि ये भी भैंस काफ़ी अच्छी है हाइट लेंथ में। दोनों ही 19-20 है, हालांकि लेंथ राइट साइड वाली भैंस का ज़्यादा है, हाइट में दोनों ही सेम है। तो ये दोनों भैंस काफ़ी अच्छी लगी मुझे, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। हालांकि प्राइस फिक्स नहीं है, कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। हर मंडियों का यही हाल होता है, प्राइस ज़्यादा बताया जाता है, बाद में कम कर दिया जाता है। अडर की बनावट देख सकते हैं इस भैंस का एक बार और, काफ़ी शानदार है और मुझे बहुत पसंद आई। तो चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और साथ ही चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो।